सभी भक्तों को सीताराम जय बालाजी महाराज जय bageshwar Dharm sarkar। ऐसे माथे वाले होते हैं धनवान और सौभाग्यशाली, जानिए क्या कहती है आपके माथे की बनावट। ईश्वर ने हर व्यक्ति के शरीर के प्रत्येक अंग, माथा, भौंह, ठोड़ी, आंखों, हाथ, पैर आदि की बनावट अलग अलग प्रकार से की है, जो प्रत्येक व्यक्ति को दूसरे से भिन्न और विशेष बनाती है। सामुद्रिक शास्त्र में अंगों की बनावट और निशान आदि को को देखकर काफी हद तक व्यक्ति के स्वभाव और व्यक्तित्व के बारे में बताया जाता है। कहा जाता है कि व्यक्ति की हथेली और माथे पर उसका भाग्य लिखा होता है। ज्योतिष शास्त्र में माथे के आकार और माथे पर बनने वाले चिन्हों के बारे में बहुत कुछ बताया गया है, जिसके अनुसार कुछ लोगों को बहुत सौभाग्यशाली माना जाता है। ऐसे लोग अपने जीवन में खूब धन प्राप्त करते हैं। प्रतीकात्मक तस्वीर। बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जिनके माथे पर स्वास्तिक का चिन्ह बनता हो। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक यदि किसी व्यक्ति के माथे पर स्वास्तिक का चिन्ह बनता हो तो वह बहुत ही भाग्यशाली होता है। जिस व्यक्ति के माथे पर यह चिन्ह होता है वह अथाह धन संपत्ति का मालिक होता है। भविष्य में ये लोग एक धनवान जीवन व्यतीत करते हैं। कुछ लोगों का माथा काफी चौड़ा होता है, जिसे लोग छुपाने की भी कोशिश करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि चौड़े माथे वाले लोगों को सौभाग्यशाली माना जाता है। ऐसे लोगों के बारे में सामुद्रिक शास्त्र कहता है कि ये लोग अपने जीवन में मान, प्रतिष्ठा, धन और दौलत सब कुछ प्राप्त करते हैं। ये लोग बहुत प्रभावशाली माने जाते हैं। ये जो भी निश्चय करते हैं उसमें निश्चित तौर पर सफलता हासिल करते हैं। विज्ञापन। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन लोगों के मस्तक पर धनुष, वज्र या अर्धचंद्र का आकार बना होता है, उन लोगों को भी बहुत भाग्यशाली माना जाता है। ये लोग अपने जीवन में खूब तरक्की और खूब सारा धन कमाते हैं। जिन लोगों माथे अर्धचंद्र का चिन्ह बनता हो, उन्हें नौकरी की बजाय व्यापार में अपना हाथ आजमाना चाहिए, क्योंकि माना जाता है कि ऐसे लोगों की बड़े उद्योगपति बनने की संभावना बहुत प्रबल होती है। जिन लोगों के माथे पर शंख का निशान बनता है, उनकी रुचि आध्यात्म की ओर होती है। ये लोग सौभाग्यशाली होने के साथ ही एक संतुलित और आदर्श जीवन जीने में विश्वास रखते हैं।